Hello friends, welcome to back my channel. आज मैं फिर से आपके छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए बहुत ही healthy and iron, calcium, fibre, protein से भरपूर हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ। इसे आप छः महीने से लेकर दो साल तक के बच्चों को कभी भी सुबह का टाइम में बनाकर दे सकते हैं। इसे खिलाने से बेबी का वज़न तेज़ी से बढ़ेगा, साथ में बेबी का हड्डियाँ मजबूत होंगी और ये स्वाद में भी बहुत ही लाजवाब है। तो चलिए इस हेल्दी सी फूड को बनाना चालू करते हैं। इस हेल्दी सी फूड को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आज यहाँ पे एक एप्पल ले लिया है, एक गाजर ले लिया है और यहाँ पे मैंने तीन दिन पहले हरी मूंग दाल के स्प्राउट बना के तैयार कर लिया था। तो इसे मैंने अच्छे से वॉश करके पहले से ही स्प्राउट बना के तैयार कर लिया है। सबसे पहले हम स्प्राउट को साइड रख देंगे और उसके बाद में यहाँ पे गाजर का ऊपर का छिलका उतार लेंगे। तो यहाँ पे गाजर का छिलका उतार दिया है। अब एप्पल को लेंगे और एप्पल का आगे का और पीछे का पोर्शन हम निकालते हुए इसे दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे जितना हमें चाहिए, और इसका अंदर का जो सीड्स का हिस्सा है इसे भी हम फेंक देंगे। और यहाँ पे एप्पल का जो छिलका है इसे हम बिल्कुल नहीं निकालेंगे, छिलके का साथ में इस रेसिपी को तैयार करेंगे। तो यहाँ पे एप्पल को भी हमने छोटे छोटे पीसेस में छिलका का साथ में काट के ले लिया है और गाजर का भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रेडी कर लिया है। और यहाँ पे जितनी हमें स्प्राउट की ज़रूरत थी दो चम्मच बराबर हमने स्प्राउट भी ले लिया है। अब लेंगे कुकर को, कुकर लेके इसके अंदर में ऐड करेंगे कटा हुआ एप्पल, कटा हुआ गाजर, साथ में मूंग दाल का स्प्राउट भी इसी के अंदर में ऐड कर देंगे। सारा चीज़ों को ऐड करने के बाद में यहाँ पे थोड़ी सी पानी ऐड करेंगे। पानी बहुत ही ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे, कम से कम इतना में हमारा ये तीनों चीज़ स्टीम होना चाहिए, यानी कि कुक हो जाना चाहिए। तो हमने यहाँ पे एक सीटी लगा लिया था, एक सीटी में ही हमारा तीनों चीज़ बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट होके कुक होके रेडी हो चुका है और ये ठंडा भी हो चुका है। अब इसे हम ग्राइंडर जार के अंदर में ऐड करते हुए एक फाइन सा प्यूरी बना लेंगे। उससे पहले हम इसके अंदर में मिलाएंगे थोड़ी सी दूध। आप दूध का जगह में इसे पानी से भी पीस के रेडी कर सकते हो। अगर दूध ऐड करेंगे तो ये ज़्यादा फ्लेवरफुल होके तैयार होगा। तो लीजिए, अब हमारा स्मूथ प्यूरी बनके तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। स्प्राउट में विटामिन ए, बी, सी का मात्रा और फाइबर का मात्रा, आयरन, कैल्शियम का मात्रा बहुत ही ज़्यादा रहता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। इसे आप छः महीने से लेकर दो साल तक के बच्चों को कभी भी सुबह का टाइम में दे सकते हैं।
और इसे खिलाने से बेबी का वज़न तेज़ी से बढ़ेगा ही, साथ में बेबी का हड्डियाँ मजबूत होंगी और ये पचाने में भी काफ़ी इजी है और ये स्वाद में भी काफ़ी लाजवाब है। अगर आपका बेबी ज़्यादा मीठा नहीं पसंद करता है तो आप गाजर का क्वांटिटी कम या तो फिर ज़्यादा करके ले सकते हैं। एप्पल का भी क्वांटिटी कम या ज़्यादा करके इसमें ऐड कर सकते हैं। तो डियर पेरेंट्स, इस हेल्दी सी रेसिपीज़ को आप भी अपने बच्चों में ट्राई कर सकते हैं। सुबह का टाइम में हफ्तों में इसे चार बार आप बनाकर इजीली दे सकते हैं। तो आज का रेसिपीज़ कैसे लगा अपना फीडबैक ज़रूर दें और ऐसे न्यू और हेल्दी रेसिपी सबसे पहले पाने के लिए मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करें।